हेलो फ्रेंट्स नमस्कार आप सभी का स्वागत है हमारे अपने यूट्यूब चैनल पीसी एंबे डिजिटल गुरुकुल पर बच्चो आज हम लोग जो मोपप राउंड टू के अंदर उत्राखंड में इंस्ट्रक्शन्स आई हैं फोर दे काउंसलिंग उसकी बात करने वा है वो यहां पर परतिभागी कर सकते हैं यानि कि पार्ट ले सकते हैं ऐसे ब्यारति जिन्हों ने बोर्ड द्वारा मौपप पर्थम च्रण में आवंटे सीट पर निधारित समयान दगत प्रवेश प्रिकेंट पूरे ना की गई और मौप च्रण में सीट आवंटें पर न प्रथम दित्ते मौप अप वन च्रण काउंसलिंग पंजिक्रण नय कराया हो यानि कि फर्स्ट और सेकिंड राउंड में अगर आपने रिस्टर नहीं किया मौप अप राउंड के लिए और आप आगे प्रतिभाग करना चाहते तो वो भी कर सकते हैं कौन नहीं कर सकते जिन अब्यारतों द्वारा नीट यूजी उत्राखंड राज्ये किंद्रेकरत काउंसलिंग में सीट पर निधारत प्रवेश प्रिकेशाप पूर्ण करकर अपना प्रवेश सुरक्षित करा लिए गया यहनि कि जिन रेटेन कर लिए अपनी सीट वो नहीं आ सकते नेक्स्ट राउंड में जिन अब्यारतों द्वारां MCC भारत सरकवार की काउंसलिंग में कोई सीट मिल गई वह भी नहीं आ सकते एहर नहीं होंगे अलाउड नहीं होंगे आवेधन प्रिक्रिया क्या करने में करवा जा चुका है को भी उनको भी दुबारे से फीस डिपॉसिट करनी होगी कि इतनी टू थाउसेंड बीडिस पार्टेकर में इत्तु निर्दारे दनो राशी दस हजार सेक्यरोटी फीस जो है आपको वो भी डिपॉसिट करनी होगी एक तो पंजी करने रेजिस्टर्ड की और एफ फीस डिपॉसिट अनिवारे हैं जिन अभी आरते द्वारा पर्तम दित्य मोपप वन चरण में काउंसलिंग में निर्धारित दरोहर रुपिस डाशी या उससे अधिक की जमाय कराए गई है और उनकी जाशी फॉर्फिट ना होगी हो यानि उन्हें कुछ ऐसा काम ने आ किया उनकी जब तो ना हो गई हो अगर वो भाग लेना चाहते हैं तो वह है hnbumu.ac.in पर जाकर स्वयम को काउंसलिंगे तू पंजिकरण धनराशी जमा करवाते वे पंजिकरण कर ऑनलाइन आवेदन अपलोड कर नवीन च्वाइस फिलिंग करने उनको अनिवारे होगी अगर किसी की फीस ओलरडी से ज़ाधा मोर्ट में डिपोजिटेट और रिफ करना होगा मोपप राउंड टू चरण काउंसलिंग में प्रतिभाग करने तू परते कि छुक अहरा बैर्थी को निदारित समय विदियें पंजिकरण करने के उपरांत वे लाइन आवेदन फार्म को बरते हुए समस्त वाचित अभिलेक अपलोड कर नवीन च्वाइस फिल ठीक है यदि कोई उच्छुक एव एरय ब्यार्थी ओनलाइन आवेदन पत्र में भरे गई किसी सूचना या मोपप चरण नेतू बरे गई 24 फिलिम परिवर्तन करना चाहता है तो ब्यार्थी को अधित्य काउंसलिंग चरण नेतू पंजिकरण के निदारितित्यों के दु आप ऐसा कर सकते हैं जितनी बार संसोजन करेंगे उतनी बार 500 रुपे आपको देने होंगे ठीक है अब ब्यार्थी ओनलाइन आवेदन पत्र में भरी गई किसी सूचना ता मूल अभी लेको कि स्कैन कोपी को विलम तंदिनाक आठ तारिक तक एडिट कर सकते हैं आठ तारि ठाउम डिपोजिट भुरा-भरा उसको प्रिंटाउट जरूर निकाल ले बच्चों बविश्यों में आवेधन के संदरग में जानकार यहत्वा प्रकंड का निस्तर निस आवेदन फॉम के प्रिंट आउट के अधार पर ही किया जाएगा तो प्रिंटाउट जरूर लख जो भी आप च्वाइस फिल करते हैं उन्हें पहले सबसे पहले सेव कर ले तत पस्चात अब बेरती को सेव कीगे च्वाइस को क्या करना होगा लॉक करना होगा परिवर्तन करने के लिए पैसे दे नहीं है वो हमने पढ़ी लिया है बच्छों यदि ओनलाइन आवेदिन फार्म बरते समय अबहरती दवारा 24 फिलिंग को सेव करने के प्रांथ लॉक नहीं किया जाता है तो अबहरती ओनलाइन आवेदिन फार्म बरते समय चैनित कोटे कैदार पर चैनित अपलबसम सीटों में से अपनी 24 के नुसार जो भी आप करम भरना चाहें वो भर सकते हैं जो भी आपको करना है सीक्वेंस वो आप कर सकते हैं अता अब्यारतियों को पुना सला दी जाते कि वह ओनलाइन आवेदिन फार्म भरते समय राज्य कोटा ओल इंडिया मेनेजमेंट कोटा कैदार पर चैनित उपलसम सीटों में से अपनी 24 के नुसा जितने ज्यादा से ज्यादा सीटे हूं वो जरूर फिल करें और यह भी सला दी जाती है कि जो भी आप को लिजमेंट ले रहे हैं उसका बॉन्ड वगएरा सब कुछ पहली प्राप्त कर लें कौंसलिंग द्वारा मोपप राउंड टू चरणवे प्रोक तुनिसरन धरत नि आपको सीट माट्रेक्स जो है वो भी अवलेबल है सुलक विवरण भी अवलेबल है कि आप अपनी कॉलेज का सीट विवरण देख सकते हैं उसके बाद सीट अपग्रेडेशन अगर हम बात करते हैं तो मोपप चरण में किसी परकार का सीट अपग्रेडेशन यानि कि जो मि वो मिल गया अब अप्गेड नहीं कर सकते हैं और जिन्होंने अब इस राउंड में एडमेशन ले लिया वह आगे के स्ट्रेइ राउंड में पार्टेसिपेट नहीं कर सकते हैं और सही जगह पर जाएं अगर आप सीट छोड़ना चाहते हैं तो क्या होगा तो जो भी राशी आपने जमा की है वो फॉर्फिट कर ली जाएगी पहली चीज़ तो यह होगी और अगर आपने सीट प्रवेश ले लिये तो आप सीट नहीं छोड़ सकते हैं तो ब्लीज ध्यान से ले आरक्षन वैसे ही लगेगा बेटा जैसे नॉमली हर स्टेट में लगता है वही बात उन्होंने याँ पर कही है ठीक है ओबी सी एस्टी सभी का जो होगा वो रहेगा OBC का पत्र जो आपके पास सेटिफिकेट है तीन साल तक वैलेड रहते है तो देख लेजेगा आपने अपना OBC सेटिफिकेट अपडेट करा लिया हो DPW केटेगरी जो है उसके लिए भूतपुर सैनिकों के आश्रितों वैयुद में सहीद सैनिकों के पुत्रों को है अनुमायख होगा ठीक है प्रवेश परिक्षा के अगर हम बात करते हैं तो जो भी आपको जहां भी एडिमेशन मिलेगा वहां जाकर आपको अपनी सारी फीस डिपॉजट करानी होगी उस ट्रे राउंड जो होगा वो तो कॉलेज लेवल पर होगा ही उसमें कोई फ्रेस रेजिस्ट्रेशन नहीं होगी कॉलेज को लिस्ट बहेज दी जाएगी आपको परस्नली कॉलेज की वेबसाइट जो है देखनी पड़ेगी और उस वेबसाइट के साबसे आपको अडिमेशन मिलेगा बाकी शर्तों के लिए आप information bulletin देख लेए और इसी वेबसाइट पर और को information होगी तो upload की जाएगी तो यह सारी information मैंने आपको instructions बता दी है मोपप round 2 की Thank you so much for watching the video friends Take care of yourself Have a good day, do subscribe our channel